हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही YouTube channel LGR study में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि इस वीडियो सीरीज में हम लोग मैट्रिक बोर्ड एग्जाम के बेहतर तैयारी के लिए मैथ का क्रैश कोर्स कर रहे हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि आज ये मैथ के क्रैश कोर्स का इकतीस नंबर क्लास है। इससे पहले दोस्तों तीस क्लास ऑलरेडी हम मैथ के क्रैश कोर्स का ले चुके हैं। अगर अभी तक आप उस सभी तीस क्लास को नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल के प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं, जो कि दोस्तों आपके मैट्रिक बोर्ड एग्जाम के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों, हम आशा करते हैं कि जितना मेहनत LGR Study आप सभी के लिए कर रही है, उतना ही मेहनत दोस्तों आप लोग अपने सफलता के लिए भी कर रहे होंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम गंवाए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आपको बता दें कि आज के भी इस वीडियो में दोस्तों हम आपका जो पांचवा चैप्टर है जिसका नाम है समांतर श्रेणियाँ, इस चैप्टर को आज दोस्तों स्टार्ट करने वाले हैं। यानी कि दोस्तों आज का जो है वीडियो जो होगा, आज का क्लास होगा, इस चैप्टर का फर्स्ट क्लास होगा, जिसमें दोस्तों बहुत सारे महत्वपूर्ण चीज़ों को देखने वाले हैं। हो सकता है कि आज का क्लास थोड़ा लंबा हो जाए, क्योंकि आज के इस क्लास में बहुत सारे महत्वपूर्ण चीज़ों को इस चैप्टर से संबंधित हम लोग जानने वाले हैं, जो कि आपको जो है मैथ के एग्जाम में डायरेक्ट जो है देखने को मिलेगी। तो चलिए यहाँ पर जो है आप जो कंसेप्ट बोला जा रहा है उसको हम लोग स्टार्ट करते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। यहाँ पर जो आपका दोस्तों सबसे पहले हम इस चैप्टर से रिलेटेड कुछ जो आपका कंसेप्ट है, सबसे पहले हम बेसिक कंसेप्ट को जानेंगे, ताकि हमें आगे कोई भी जो है क्वेश्चंस या फिर किसी भी कंसेप्ट को समझने में प्रॉब्लम ना हो। तो सबसे पहले जो आपको दोस्तों जान लेना चाहिए वो जानना चाहिए कि समांतर श्रेणी क्या होता है। समांतर श्रेणी के बारे में हमें सबसे पहले जान लेना चाहिए। समांतर श्रेणी हम किसे कहेंगे? तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं, लिखेंगे उस श्रेणी को समांतर श्रेणी कहा जाता है जिसका सार्वंतर समान हो। जिसका सार्वंतर क्या हो दोस्तों, समान हो। अब इसको अगर एग्जाम्पल के रूप में देखा जाए तो आपको बता दें कि जो श्रेणी होता है दोस्तों, ये श्रेणी एक सीरीज को कहते हैं। किसको? और ये जो श्रेणी होगा वो होगा श्रेणी किसका, वो नंबर का श्रेणी होगा, नंबर का सीरीज होगा। और एक वैसा सीरीज जिसका सार्वंतर क्या हो दोस्तों, सार्वंतर जिसको हम डी से सूचित करते हैं, वो समान होना चाहिए, यानी कि सभी पदों के बीच उसका जो वैल्यू है वो बराबर होना चाहिए। जैसे अगर एग्जाम्पल की मदद से समझा जाए तो आप देख सकते हैं, दो एग्जाम्पल लिए। फर्स्ट एग्जाम्पल है पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस, और दूसरा एग्जाम्पल है एक दो तीन चार पाँच छः सात डॉट डॉट डॉट। अब दोनों एग्जाम्पल को समझने का कोशिश कीजिए। अगर देखा जाए इस पद से इस पद के बीच का दूरी तो पाँच है, मतलब अंतर कितना है, पाँच है। आप सभी पदों में देख सकते हैं पाँच पाँच का अंतर है, पाँच पाँच का अंतर है। तो अगर किसी भी दो पदों के बीच का अंतर अगर समान हो, सभी जगहों पर दो पदों के बीच का अंतर अगर दोस्तों क्या हो, समान हो, तो वो श्रेणी समांतर श्रेणी कहलाता है।
जैसा कि आप यहाँ पर पाँच पाँच का अंतर है, यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः सात डॉट डॉट, तो इसका मतलब यहाँ पर एक का अंतर है। तो यहाँ पर डी का वैल्यू कितना होगा, इस दो दूसरा जो आपका उदाहरण है उसके लिए डी का वैल्यू हो जाएगा एक, और जो दूसरा पहला उदाहरण है उसके लिए डी का वैल्यू कितना होगा दोस्तों, दो हो जाएगा। अभी सारा डिटेल आगे चर्चा करने वाले हैं। यहाँ पर जो एपी है, यानी कि दोस्तों आपको बता दें कि इसको एपी से सूचित किया जाता है, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन। अर्थमेटिक प्रोग्रेशन इसको हम लोग जो है इंग्लिश में बोलते हैं, इसीलिए इसको एपी भी बोला जाता है। तो यहाँ पर दो चीज़ आप देख पा रहे होंगे, परिमित एपी और अपरिमित एपी। ये कोई बड़ी चीज़ नहीं है, लेकिन फिर भी आपको यहाँ पर जान लेना चाहिए कि परिमित एपी क्या होता है और अपरिमित एपी क्या होता है। तो आपको बता दें कि जो परिमित होता है, परिमित एपी, उसमें पदों का संख्या फिक्स होता है। जैसे अगर पहला एपी को देखा जाए तो इसमें कितने टर्म है, एक दो तीन चार पाँच, फिक्स है कि इसमें पाँच ही पद हैं। कितने पद, पाँच पद है। तो इसी में, इसीलिए इसको क्या कहेंगे दोस्तों, परिमित एपी। यानी कि सीधा आपको याद रखना है, जिस एपी के पदों का संख्या परिमित हो, परिमित मतलब कांस्टेंट हो, फिक्स हो। यहाँ पर कितने कितने हैं, पाँच है, तो उस एपी को हम परिमित एपी कहते हैं। और इस एपी के लिए यहाँ पर पदों का संख्या यानी कि एन का वैल्यू कितना है दोस्तों, पाँच है। अगर दूसरे का देखा जाए तो देख सकते हैं सात के बाद डॉट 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 है। डॉट डॉट का मतलब क्या होता है आप सभी जानते हैं कि मतलब आगे अनंत तक। तो अपरिमित एपी उसको कहेंगे जिस एपी के एपी में पदों का संख्या अपरिमित हो, असीमित हो, जिसका कोई अंत न हो, यानी कि यहाँ पर एन का वैल्यू अनंत हो जाएगा। तो परिमित एपी और अपरिमित एपी आप समझ गए होंगे। अब इस चैप्टर से रिलेटेड कुछ और भी आपको जो कंसेप्ट्स हैं उसको जान लेने की ज़रूरत है, तो चलिए हम इसको जानते हैं। यहाँ पर आपका जो लिखा कुछ संकेत, एपी चैप्टर में आपको कुछ संकेत भी दोस्तों समझना होगा। संकेत जो सिंबल होता है उसको समझ के आगे बढ़ना होगा। तो यहाँ पर सबसे पहला देख सकते हैं कि एपी के पदों को A one, A two, A three dot dot से सूचित किया जाता है। जो आपको बता दें कि जो पद होगा, तो जैसे दोस्तों ये फर्स्ट पद है, ये सेकंड है, ये थर्ड, ये फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ, सेवेंथ है ना, तो इसको बोलेंगे ए वन, इसको A two, A three, A four dot dot dot, मतलब आगे इस पैटर्न में उसको लिखा जाएगा। दूसरा जो है, दूसरा आप देख सकते हैं एपी के प्रथम पद को ए वन या ए से सूचित किया जाता है। इस एपी में अगर ए का वैल्यू पूछा जाए तो आप बताएंगे एक, क्योंकि प्रथम पद, प्रथम पद मतलब पहला पद, और पहला पद कितना है, एक है। तो किसी एपी के प्रथम पद को या नहीं तो आप समझ सकते हैं फर्स्ट जो आपका पद होता है, पहला पद होता है, उसको ए वन या नहीं तो ए से सूचित किया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे तीन नंबर में एपी के अंतिम पद को ए एन या एल से सूचित किया जाता है। अंतिम पद जो होगा, जैसे यहाँ पर आपका अंतिम पद है पच्चीस। फर्स्ट एपी में वहाँ पर ऊपर में अंतिम पद पच्चीस है, तो उसको या तो ए एन से सूचित करेंगे या नहीं तो एल से सूचित करेंगे, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट हम आगे देख लेते हैं। यहाँ पर जो आप देख पा रहे होंगे आगे आपको बोला जा रहा है चार नंबर में सार्व अंतर को डी से सूचित किया जाता है। अभी सार्वांतर को डी से सूचित किया जाता है ये जाने हैं, आगे जानेंगे कि सार्वांतर होता क्या है, तो आपको ध्यान से देखते चलना है। बोला जा रहा है कि सार्वांतर को डी से सूचित किया जाता है, तो ये आप याद रखेंगे सार्वांतर क्या होता है, दो पदों के बीच का अंतर होता है। कहीं भी आप दो पदों के बीच का अंतर निकालेगा तो सार्वांतर होगा, और अंतर निकालेंगे कैसे, अगला माइनस पिछला करेंगे, यानी कि A two minus A one करेंगे सार्वांतर निकालने के लिए। नेक्स्ट जो यहाँ पर आपका सिक्स नंबर है वो बोला जा रहा है फाइव नंबर की एपी के एन पदों के योग को एस एन या नहीं तो एस से सूचित किया जाता है। जैसे यहाँ पर अगर एग्जाम्पल के रूप में देखा जाए, एग्जाम्पल के आधार पर देखा जाए, उदाहरण देखा जाए तो देख सकते हैं, जैसे एक एपी दे दिया हमने दो चार छः आठ दस बारह। इस एपी में आपको जो पदों को हमने बताया भाई A one A two A three से दिखाते हैं, तो ए वन का वैल्यू दो है, ए टू का वैल्यू चार है, ए थ्री का वैल्यू आपका छः है और ए फोर का वैल्यू आप देख सकते हैं आठ, तो यहाँ पर आठ है, और ए फाइव का दस और ए सिक्स का बारह है। इस तरह से हम पदों को सूचित करते हैं। और यहाँ पर अगर पूछा जाए कि एन क्या है, एन कितना है, इस एपी में एन का वैल्यू क्या होगा, तो एन का एन क्या होता है दोस्तों, पदों के संख्या को एन कहते हैं। तो यहाँ पर पद का संख्या है एक दो तीन चार पाँच छः, तो छः पद हैं, तो यहाँ पर एन का वैल्यू क्या हो गया, छः हो गया। ए एन क्या होता है, अभी आपको हम बताएँ कि ए एन क्या होता है। ए एन होता है दोस्तों लास्ट पद, तो यहाँ पर आप लास्ट पद देख पा रहे होंगे बारह है। और डी क्या होता है, डी का फार्मूला आप याद रख लीजिए, डी मतलब सार्वंतर, और सार्वंतर का फार्मूला होता है A two minus A one. तो यहाँ पर ए टू है चार और ए वन है दो, तो चार माइनस दो क्या हो जाएगा आपका, दो हो जाएगा। और यहाँ पर एक फार्मूला ही आप डी का याद रख लीजिए, डी का फार्मूला होता है A two minus A one. इससे बेस्ट होगा कि आप याद रखें डी बराबर अगला पद माइनस पिछला पद, क्योंकि आपको कहीं भी डी निकालने के लिए बोला जा सकता है। तो यहाँ पर अगला ए टू क्या है, अगला पद है, और ए वन क्या है दोस्तों, पिछला पद है, तो अगला पद माइनस पिछला पद आप कभी भी कीजिएगा किसी भी आ, दो टर्म के ऊपर जा करके, तो आपको आंसर डी का मिल जाएगा। नेक्स्ट जो आपको बात समझना है, और ये क्वेश्चन पूछा भी गया है बहुत बार एग्जाम में, अगर Previous Year आप देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। और जो लोग अभी तक मोबाइल ऐप डाउनलोड नहीं किए हैं वो लोग दोस्तों मोबाइल ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि हमारे मोबाइल ऐप पर आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा, इसलिए आपको इसको लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। और वहाँ पर आपको ऑल सबजेक्ट का, जैसे कि मेरे द्वारा पहले भी आपको बताया जा चुका है कितना बार, जो लोग नहीं जानते हैं वो लोग जान लीजिए कि आपको मेरे मोबाइल ऐप पे ऑल सबजेक्ट का Subjective क्वेश्चन, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, यहाँ पर उसके बाद Model Set, Previous Year और भी जो bihar board के द्वारा Model Set है वो, और Quick Revision Notes मिलेगा, जो कि दोस्तों बिल्कुल फ्री में मिलेगा।
और उससे आप लोग अपने एग्ज़ाम का तैयारी बहुत कम समय में बहुत ही अच्छा से क्या है कर सकते हैं। तो नहीं डाउनलोड किया तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक हम दे दिया, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए, या नहीं तो आपको सीधा प्ले स्टोर पे सर्च करना है LGR Study, तो ऊपर में मेरा ऐप आ जाएगा, तो वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। अगर वीडियो को अगर अभी तक आप लोग लाइक नहीं किए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ध्यान से देखते रहिए। अभी बहुत सारा चीज़ हम लोग जो है सीखने वाले हैं। आज क्लास हल्का लंबा होगा क्योंकि आप लोग जो है जल्दी आप लोग काम सिलेबस खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ पर आपका अगला जो आप याद रखेंगे वो है एपी का व्यापक रूप। एपी का व्यापक रूप आप याद रखेंगे A comma A plus D comma A plus two D comma A plus three D होता है, ये आप दोस्तों याद रखेंगे एपी के लिए। नेक्स्ट हम आगे बढ़ जाते हैं। यहाँ जो आपका अगला जो पॉइंट है वो याद रखेंगे, कोई भी सूची एपी में होगा यदि उसका सार्वंतर बराबर है, यदि उसका सार्वंतर क्या हो, बराबर हो, ये पॉइंट आप याद रखेंगे। ऊपर भी आपको हम बताए हैं, अगर कोई भी एपी क्या हो, कोई भी सूची जो है, सूची जिसको आप लिस्ट कर लीजिए या फिर आप सीरीज कहिए, एपी में कब होगा, जब उसका सार्वंतर क्या हो, बराबर हो। दूसरा बात आप याद रखेंगे, ये क्वेश्चन 2016 के कंपार्टमेंटल में पूछा हुआ है, तो आप याद रखेंगे क्या हो जाए, बोला गया कि यदि A B C A P में है तब बी बराबर ए प्लस सी बट्टे टू और बी बी ए जो है बी कॉमा ए तथा सी और बी जो है ए तथा सी का समांतर माध्य होता है। इसको फिर से समझने की कोशिश करेंगे। यदि A B C A P में है, मतलब तीन संख्या कोई है जो ए पी में है और आपको ए और बी ज्ञात है, ए और सी ज्ञात है, तो आपको अगर बी निकालना हो तो बी बराबर आप निकाल सकते हैं ए प्लस सी बट्टे टू करके, और जो बी होगा ए तथा सी का समांतर माध्य कहलाता है या फिर होता है, ये आप याद रखेंगे। नेक्स्ट जो आपको कुछ फार्मूला याद रख लेना है इस चैप्टर से रिलेटेड, क्योंकि फार्मूला नहीं आपको अगर रहेगा तो आपको क्वेश्चन बनाने में कहीं ना कहीं क्या होगा दोस्तों, प्रॉब्लम होगा। तो चलिए फार्मूला को देख लीजिए। ए एन का फार्मूला होता है A plus N minus one into D. A N क्या है, कोई भी पद निकालने की अगर ज़रूरत पड़े तो ए एन का यूज वहाँ पर हम लोग करते हैं। एस एन, एस एन क्या होता है, एन पदों का योग होता है, एन पदों का योग। तो एस एन का फार्मूला याद रखेंगे N by two into A plus A N, N by two into A plus A N, आप इसका याद रखेंगे फार्मूला। नेक्स्ट जो यहाँ पर आपका अगला क्वेश्चन है, बोल रही एस एन का जो दूसरा दोस्तों फार्मूला आपको याद रखना, फर्स्ट ये ही आपका है, ठीक है। मेन जो फार्मूला है वो ये है S N equal to N by two into two A plus N minus one into D. इसी को शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं इससे, क्योंकि जब आप टू ए को ए प्लस ए लिखिएगा तो ए और A plus N minus one into D जो है वो ए एन कहलाता है। तो यहाँ पर आपका जो है एस एन का दूसरा फार्मूला हुआ एन बटा two into A plus A N या फिर एन एस एन बराबर एन बटा two into A plus L, क्योंकि ए एन को ही एल बोला जाता है। पीछे आप देखे होंगे अगर ध्यान से क्लास देख रहे होंगे आप लोग। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर हम अब जो है कुछ और भी यहाँ पर महत्वपूर्ण चीज़ें हैं रिलेटेड जो आपको जान लेना चाहिए ताकि आगे क्वेश्चन बनाने में कोई प्रॉब्लम ना हो। यहाँ पर आपको याद रखना कि ए वन जो होता है वो ए होता है। ए वन अगर निकालना हो तो आप जो ए का वैल्यू होगा वही ए वन होगा। ए टू बराबर होता है A plus D, A two बराबर ए प्लस डी फार्मूला याद रखेंगे। ए थ्री बराबर मतलब तीसरा पद निकालना हो तो ए प्लस टू डी करेंगे। क्या करेंगे? ए प्लस टू डी। और अगर चौथा पद निकालना हो यानी कि ए फोर निकालना हो तो ए प्लस थ्री डी आप याद रखेंगे, ए प्लस थ्री डी। और इसी तरह अगर आगे बढ़ते जाए बढ़ते जाए तो ए फोर से आप आगे कहाँ पे आपका ए एन पे, ए एन पे आया तो आप देख सकते हैं कि एन का फार्मूला क्या होगा, A plus N minus one into D. तो A plus N minus one into D कहाँ से आप समझ सकते हैं, कैसे देखिए यहाँ पर क्या था, ए टू था तो यहाँ पर ए तो सभी में है, ए तो आप देख सकते हैं सभी में कॉमन है, एक जैसे है, ए सभी में है। बात है डी का, तो देखिए यहाँ पर जो फर्स्ट है आपका second A two, A two में आप देख सकते हैं ए के साथ टू है तो उसमें से एक घटा करके डी से गुना कर दिया गया यानी कि वन डी। यहाँ पर ए थ्री है, ए थ्री है तो तीन में से एक घटाएगा तो दो, और दो से गुना कर दिया गया डी को यानी कि टू डी। यहाँ पर जितना होगा उससे एक कम यहाँ डी से गुना किया जाएगा। तो वही बात यहाँ भी हुआ है, ए एन है, ए तो यहाँ पर होगा ही होगा क्योंकि सब में ए यहाँ पर आप देख सकते हैं फिक्स है। और जहाँ यहाँ आप देख सकते हैं एन है तो यहाँ में से एक घटा करके यानी कि एन में से एक घटा दिया गया जाएगा और उसको डी से क्या किया जाएगा, गुना किया जाएगा। तो वही बात यहाँ पर किया गया है, एन में से एक घटाइएगा तो क्या होगा, एन माइनस वन, और उसको फिर डी से गुना करेंगे तो क्या होगा दोस्तों, डी होगा। तो इस तरह से आपका फार्मूला बन के आता है ए एन बराबर A plus N minus one into D, आप याद रखेंगे। नेक्स्ट जो आपका आपको याद रखना है वो याद रखेंगे ए वन जो होता है वो एस वन होता है, ए वन बराबर एस वन और ए टू बराबर S two minus S one, A three बराबर होगा S three minus S two और ए फोर बराबर होगा S four minus S three. क्यों? क्योंकि आपको बता दें कि यहाँ जो आपका होगा, यहाँ पर आप सिस्टम को समझने की कोशिश करेंगे। अगर ए वन है तो एस वन है, ए टू है तो यहाँ पर जो एस टू और एस माइनस एस वन, इसके बाद ए थ्री बराबर S three minus S two, जो यहाँ है आप देख सकते हैं जो यहाँ है वही यहाँ है, लेकिन ए उससे एक कम यहाँ है, जो यहाँ है वही यहाँ है, लेकिन यहाँ पर उससे एक कम है। तो इसी सिस्टम से अगर जनरल फॉर्म देखा जाए तो ए एन बराबर होगा S N minus S N minus one, क्योंकि यहाँ से एक यहाँ पर हमें क्या कर देना है, कम कर देना है। तो ये आप याद रखेंगे। यहाँ से रिलेटेड एक जो फार्मूला है आप सब पीछे पढ़ के भी आए हैं।
एस एन बराबर N by two into two A plus N minus one into D. S N का फार्मूला है। एस एन को अगर यहाँ पर देखा जाए, व्याख्या किया जाए तो आप जो टू ए है यहाँ पर देखिए एन बाई टू, तो यहाँ पर एन बाई टू आप लिखेंगे। जो टू ए है उसको हमने क्या किया, ए प्लस ए लिख दिया। ए प्लस ए अगर आपने लिखा तो होगा क्या, सो समझने का कोशिश करेंगे। ए प्लस ए जैसे ही आप क्या करेंगे लिखेंगे, तो लिखने के बाद जो A plus N minus one into D है वो क्या होता है दोस्तों, ए एन होता है। वो क्या होता है, ए एन होता है। तो हम क्या करेंगे, एन बट्टा टू तो एन बट्टा टू लिख ही लेंगे, ए है तो यहाँ पर ए लिख लेंगे, लेकिन N plus one minus one into D की जगह पर क्या रखेंगे दोस्तों, क्या होगा, वो हो जाएगा A N. A plus N minus one into D के जगह पे क्या लिखेंगे, ए एन लिखेंगे, क्योंकि ये ए एन का फार्मूला होता है तो ए एन लिख सकते हैं। अब आगे आप देख सकते हैं यहाँ पे एस एन बराबर N by two into A plus A N था, तो ए एन को ही एल बोला जाता है। तो कभी-कभी आपको फार्मूला ये भी दिख सकता है कि एस एन बराबर एन बट्टा two into A plus A L. ये इतना फार्मूला दोस्तों आप क्या करेंगे, याद रखेंगे। चलिए अब हम जो प्रश्नावली है उसको स्टार्ट करने की कोशिश करते हैं, जो आपका पाँच दशमलव एक है उसको। पाँच दशमलव एक में सभी चीज़ों को हम लोग जो है समझने का कोशिश करते हैं। प्रश्नावली पाँच दशमलव एक के सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन को हम लोग देखेंगे। अगर अभी तक आप इस वीडियो को लाइक नहीं किए तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि जितना मेहनत करके हम शायद वीडियो आपके लिए बना रहे हैं, शायद उतना मेहनत आपको लाइक करने में नहीं लगेगा। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगता हो तो, तो लाइक कर दीजिए। हम प्रश्नावली पाँच दशमलव एक स्टार्ट करते हैं। प्रश्नावली पाँच दशमलव एक का जो सबसे पहला जो आपको है दूसरा क्वेश्चन सेलेक्ट किया गया मेरे द्वारा, क्योंकि ये आपके लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है और आपको अनेक कंसेप्ट भी देता है। क्वेश्चन है, दी हुई एपी के प्रथम चार पद लिखिए। प्रथम कितने पद आपको लिखने हैं, चार पद लिखना है, जबकि प्रथम पद ए और सार्वंतर डी निम्नलिखित हैं। मतलब इस क्वेश्चन में बोला क्या गया, देखिए कोई भी क्वेश्चन बनाने का बस एक ही तरीका है कि क्वेश्चन में क्या दिया गया है ये पहले आप नोट कर लीजिए और निकालना क्या है उसको निकालने की कोशिश कीजिए। तो निकालना क्या है, जो भी निकालना होगा वो किसके मदद से निकालेंगे, तो जो दिया हुआ है उसी के मदद से हम लोग निकालने का कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर जो आपका क्वेश्चन बोला वो बोला क्या कि दी हुई एपी के प्रथम चार पद लिखिए। चार पद आपको ज्ञात करना है, चार पद आपको निकाल करके देना है, जबकि प्रथम पद ए और सार्वंतर डी निम्नलिखित है। मतलब ए और डी आपको दे दिया गया है और आपको चार पद निकालना है, A one, A two, A three, A four. मतलब इस टाइप से आपको चार पद, एपी का चार पद जो है निकाल करके आपको क्या करना है, देना है। तो चलिए हम लोग इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, सबसे पहले उसको हम लोग देखने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आपको जो दिया गया है उसको नोट कर लेंगे। तो यहाँ पर आप लिखेंगे फर्स्ट में जो है आपको ए का वैल्यू दस दिया गया है और डी का भी वैल्यू दस दिया गया है। तो पहले हम फर्स्ट को ही सॉल्व करने का कोशिश करते हैं। तो क्या होगा यहाँ पे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखेंगे दिया है, क्या दिया है, ए बराबर दस और डी बराबर दस, ये बात आपको दिया गया है। इसीलिए लिखेंगे ए टू बराबर, क्योंकि आपको A one A two A three A four निकालना है तो ए तो पहले से आपको पता ही है, ए पहले से ही पता है। अब आपको करना क्या है कि ए टू से निकालना चालू कर देना है। तो ए टू बराबर फार्मूला ऊपर में हम पढ़े थे A plus D, A two बराबर फार्मूला क्या पढ़े थे, ए प्लस डी पढ़े थे। तो ए प्लस डी बराबर यानी कि ए का वैल्यू दस और डी का वैल्यू भी दस, तो दस दस कितना हो गया, बीस हो गया। तो इस तरह से आपका जो है ए टू का वैल्यू आ गया बीस, ए टू का वैल्यू कितना आ गया दोस्तों यहाँ पर आपका बीस आ गया। फिर निकालेंगे ए थ्री, तो ए थ्री का फार्मूला होता है ए प्लस टू डी। ऊपर आप ध्यान से देखे होंगे तो पता चला होगा A plus two D. A three का फार्मूला मेरे अनुसार आपको क्या बताया गया, ए प्लस टू डी बताया गया। ए का वैल्यू दस है तो यहाँ पर ए का वैल्यू दस रख लेंगे और डी का भी वैल्यू दस है तो यहाँ पर देखिए दोस्तों दो को गुना करना होगा दस से, क्योंकि टू डी है तो दो को दस से गुना कीजिएगा तो क्या होगा बीस, और बीस में दस जोड़िएगा तो क्या होगा दोस्तों यहाँ पर आपका तीस आ जाएगा। और नेक्स्ट ए फोर आप देख सकते हैं चौथा पद तक निकालना है, तो ए फोर क्या हो जाएगा, ए फोर का फार्मूला होगा ए प्लस थ्री डी, क्योंकि आपको बताए थे कि जितना इसके साथ हो उससे एक कम से डी को गुना करते हैं, ए तो होगा ही होगा, ए फिक्स होगा। तो ए प्लस थ्री डी बराबर क्या होगा, ए का वैल्यू यहाँ पर आपका दस हो जाएगा और थ्री डी मतलब तीन को गुना करना होगा दस से, क्योंकि द, जो डी का वैल्यू है वो दस है, तो दस दिया क्या हो जाएगा तीस, और दस क्या होगा दोस्तों चालीस होगा। तो यहाँ पर इस तरह से ए फोर जो है चालीस आ गया और यही आपका क्या दोस्तों सिंपल जो है आंसर है, क्योंकि आपको वही चार पद निकालने के लिए बोला गया था। तो इस तरह से आप लिख देंगे कि आपका जो फाइनल आंसर होगा। नेक्स्ट यहाँ पर जो इसी का दूसरा क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं दूसरा क्वेश्चन के द्वारा क्या पूछा जा रहा है। जो भी वही बात है, ए दे दिया गया है और डी दे दिया गया है और अब आपको क्या करना है, उसका उसका निकालना है आपको चार पद। तो फर्स्ट पद तो ए दिया ही हुआ है, सेकंड पद से हम लोग जो है निकालना चालू करेंगे, यानी कि ए टू से निकालना चालू करेंगे। तो ए टू क्या है, ए टू का फार्मूला होता है ए प्लस डी, तो ए प्लस डी यहाँ पर आपको दिख गया ए प्लस डी, ए का वैल्यू देंगे चार और बीच में प्लस है तो यहाँ पर हम प्लस ले लेंगे और डी का वैल्यू माइनस तीन है तो यहाँ पर हम क्या कर देंगे माइनस तीन रख देंगे। तो इससे होगा क्या कि प्लस और माइनस क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा, यानी कि तीन माइनस चार यानी कि आंसर आएगा एक आपका। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर आपका ए थ्री जो है उसको देखने की कोशिश करते हैं। ए थ्री है ए प्लस टू डी इसका फार्मूला होता है, ए प्लस टू डी, तो ए प्लस टू डी जो होगा तो ए तो आपका चार है तो चार वैल्यू रख देंगे ए का, यहाँ पर आप देख सकते हैं चार रख दिए। फिर प्लस है तो प्लस लेना होगा और टू डी तो टू आप देख सकते हैं यहाँ पर टू आपका लिखा गया है और डी का वैल्यू माइनस थ्री है तो टू डी लिखेंगे तो होगा क्या, बातों को समझना है, ज़्यादा लिखने पे ध्यान नहीं देना है। दो को तीन से गुना करेंगे तो क्या होगा दोस्तों, आपका माइनस जो है वो छः हो जाएगा, क्योंकि द्वितीय छः तो माइनस छः होगा और माइनस छः और प्लस चार कितना होगा, माइनस दो होगा, तो माइनस दो आपका इसका आ, तीसरा पद हो गया। इस तरह से चौथा पद निकालेंगे सिमिलरली तो क्या होगा, ए फोर बराबर ए प्लस थ्री डी होगा, ए प्लस थ्री डी तो ए का वैल्यू चार है, तीन को डी से गुना करेंगे तो तीन और डी का वैल्यू माइनस तीन है तो तीन तिया नौ यानी कि माइनस नौ और प्लस चार, माइनस नौ और प्लस चार क्या होगा बताइए, माइनस नौ और प्लस चार जो होगा वो हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि माइनस पाँच आपका इस तरह से इसका आंसर हो जाएगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं, जो आपका फर्स्ट क्वेश्चन था पाँच दशमलव एक का आ, कोई महत्वपूर्ण जो तीसरा दूसरा नंबर था उसको देखें। अब इसका तीसरा जो क्वेश्चन है उसको हम लोग देखने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर आपका तीसरा क्वेश्चन के द्वारा क्या बोला जा रहा है आप लोग ध्यान से देखेंगे। तीसरा क्वेश्चन बोल रही है कि निम्नलिखित में से प्रत्येक एपी के लिए प्रथम पद तथा सार्वंतर लिखिए। दो चीज़ लिखना है, सार्वंतर और एक चीज़ लिखना है आपका प्रथम पद लिखना है। यहाँ पर दो काम करना है, एक तो प्रथम पद निकालना है, दूसरा सार्वंतर निकालना है सभी एपी के लिए। यहाँ पर आपका जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो आप देख पा रहे होंगे, हल्का प्रॉब्लम आ रहा है तो देखिए यहाँ पे क्या है। जो आपका फर्स्ट आपका क्वेश्चन है तीन कॉमा एक कॉमा माइनस एक कॉमा माइनस तीन है, तो इसमें आपका प्रथम पद जो होगा वो तीन होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हल में हम लिखे हैं जो ये आपका एपी है और यहाँ पर प्रथम पद क्या हो जाएगा, ए होगा, ए क्या होता है तीन, यानी कि प्रथम पद तीन है। प्रथम पद यहाँ पर आपका क्या है आ, तीन दिख रहा है, एवं डी जो होता है A two minus A one होता है, तो ए टू क्या है वन, ए टू क्या है यहाँ पर आपका वन है, क्योंकि आप देख सकते हैं ए टू यहाँ पर वन है और A two minus A one तो वन माइनस थ्री, क्योंकि ए वन जो है वो है दोस्तों यहाँ पर आपका तीन। तो क्या होगा जब आप एक में से दो घटाएंगे घटाएंगे तो आपको आ जाएगा माइनस दो, तो यहाँ पर आपको डी का वैल्यू मिला माइनस दो। नेक्स्ट जो है हम लोग आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर आपका जो इसका दूसरा क्वेश्चन है, जो फर्स्ट का दूसरा है वो सिलेक्ट नहीं किया गया, तीसरा सेलेक्ट किया गया क्योंकि तीसरा आपके लिए महत्वपूर्ण है। यहाँ आप देख सकते हैं कि करना आपको क्या है। तीसरा में एक बट्टा तीन, पाँच बट्टा तीन, नौ बट्टा तीन और जो है तेरह बट्टा तीन, ये डॉट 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 ये एक एपी है। इसका प्रथम पद क्या होगा, एक बट्टा तीन होगा, क्योंकि फर्स्ट को ही प्रथम पद हम बोलते हैं। और सार्वंतर निकालना है, तो सार्वंतर क्या होता है, डी होता है A two minus A one होता है, तो A two minus A one क्या होगा, A two minus A one जो होगा दोस्तों, ए टू का वैल्यू है आपको पाँच बट्टा तीन और ए वन जो है वो है एक बट्टा तीन। तो पाँच बट्टा तीन और माइनस एक बट्टा तीन क्या हो जाएगा, जब आप इसका एलसीएम लेंगे तो तीन होगा, तीन तीन का एलसीएम तीन, तीन से एक तीन से तीन में भाग देंगे तो एक और एक को पाँच से गुना करेंगे तो पाँच, और तीन का क्या होगा तीन, और यहाँ पर जो एक ही मरतबे होगा तो एक को आप गुना करेंगे एक से तो क्या हो जाएगा दोस्तों आपका एक हो जाएगा, पाँच माइनस एक बट्टे तीन तो हो जाएगा चार बट्टे तीन, फाइनल आंसर होगा कितना चार बट्टे तीन। नेक्स्ट यहाँ पर जो आपका जो फोर्थ नंबर क्वेश्चन है जीरो दशमलव छः, एक दशमलव सात, दो दशमलव आठ, तीन दशमलव नौ डॉट डॉट डॉट, इसमें आपको डी और ए यानी कि प्रथम पद और सार्वंतर आपको निकाल करके यहाँ पर बताना है। तो क्या हो जाएगा, प्रथम पद तो सभी जानते हैं कि फर्स्ट वाला होता है तो माइनस जीरो पॉइंट छः हो जाएगा, और सार्व अंतर में क्या होगा D A two minus A one, A two का वैल्यू है एक दशमलव सात और ए वन का वैल्यू है जीरो दशमलव छः, तो सात में से छः जाएगा तो यहाँ पर क्या बचेगा एक दशमलव एक, यहाँ तक आपका फाइनल क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। अगले क्लास में दोस्तों हम लोग जो है प्रश्नावली पाँच दशमलव दो कंप्लीट करेंगे। आज के लिए इतना ही रखते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा, और अगर अभी तक आप हमारे मोबाइल ऐप को डाउनलोड नहीं किए हैं तो इस वीडियो के दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आप लोग जो है हमारे मोबाइल ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पर आपको ऑल सबजेक्ट का VVI subjective question, objective question, quick revision notes और Model Paper बिल्कुल ही फ्री में मिल जाएगा, जिससे आप लोग दोस्तों अपने बोर्ड एग्जाम का बेहतर तैयारी कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए और LGR Study देखते रहिए।